तो प्रभात मैं प्रियंका अग्रवाद, Holy Children Public School and Hostel में पढ़ने वाले सभी बच्चों का हार्दी कविनन्दन करती हैं। कक्छा दो, विशय हिंदी, जिसका पहला पाट है फूल हमेशा मुस्काता, ये कविता सोहर लाल दुवेती जी दुवारा लिखी गई है। आईए बच्चों, हम देखते हैं कि इस कविता में सोहर लाल दुवेती जी ने हमें फूल हमेशा मुस्काता कविता के दुवारा क्या संदेश दिया है। चाहे बहे हवा मतवाली फूल हमेशा मुस्काता चाहे बहे हवा लूबाली फूल हमेशा मुस्काता पत्तों की गोदी में रहकर फूल हमेशा मुस्काता कांटों की नोकों को सहकर फूल हमेशा मुस्काता उपर रह डाली पर खिलकर फूल हमेशा मुस्काता नीचे टपक धूर में मिलकर फूल हमेशा मुस्काता है रोना नहीं फूल को आता, फूल हमेशा मुस्काता है इसलिए वा सब को भाता, फूल हमेशा मुस्काता है तो बच्चों, इस कविता में सोहन लाल दिवेती जी ने फूलों के माध्यम से हमें जीवन में वो अन्मोल सीख दिया है जिसे हम अपने जीवन में उतार लें तो हम बच्चों का जीवन भी सफल हो जाए फूल कभी भी किसी भी परिस्थिती में रोता ने क्या बच्चों कभी हमने फूल को रोते देखा हैं? नहीं न, फूल कभी भी चाहें काटों की नोकों को सहना पड़ी या लू की थपेड़े मिले, चाहें कड़कडाती सर्दी हो लेकिन कभी भी फूल अपने, अपका कभी भी फूल नहीं रोता उसी तरह हम बच्चों को भी किसी भी परिस्थिती का भी सामना करना पड़े चाहे दुख मिले या सुख मिले किसी भी परिस्थिती में फूल जैसे नहीं रोता उसी भी हमें भी कभी नहीं खबाणा चाहिए और हमेशा इस से सबक लेकर अपने जिन्दगी में आगे बढ़ते रहना चाहिए इसलिए फूल अपने बेवार से सबको पसंद है हमें भी अपने बेवार से सबको खुश करना होगा तो आईए बच्चों आज के लिए इतना ही लेकिन होमबक हम अपना यानि ग्रिय कार्य करना नहीं भूलेंगे इसके लिए हमें इसके अभ्यास कारें और इसके शब्दार अपने डायरी में नोट करने है और डायरी में होंबक नोट करके इसका नोट रूपने इसका हमें एक्सरसाइज यानि अभ्यास बनाना है और जो भी आपको कठिनाई हो जियां आपको कहीं इसका अभ्यास समझने ना आए तो next class में मैं इसको आपका जो भी problem होगी या जो भी परशाणी होगी आपको मैं उसको solve करो Thank you